Hello everyone, कैसे आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो और एक नई अपडेट के साथ में एक बहुत बड़ी अपडेट जो है आज Galactico Corporate को देखने को मिल रही है हमें जिसकी वज़े से स्टॉक में आज ओपनिंग के टाइम ही हमें अपर सरकेट देखने को मिल रही है क्योंकि अभी से पहले स्टॉक ने भी बहुत ही बड़ी रिटन्स दिये हैं आज से एक महीने पहले स्टॉक का प्राइस चल रहा था 300 रुपे कमपनी ने 15 जून को जो है बोनस और स्प्लिट दिया उसके बाद स्टॉक का प्राइस हुआ 26 रुपे और 26 रुपे जैसे ही स्टॉक का प्राइस हुआ मैंने उसी दिन वीडियो अप्लोड किया कि स्टॉक बहुत बढ़िया है कमपनी के फंडामेंटल बहुत स्टॉक है और 26 रुपे पे स्टॉक आ चुका है बाइंग जोन में आ चुका है परसेज करके चलिए और वही लगाता रैली के साथ स्टॉक 26 रुपे से भागते भागते आज 68 रुपे पे पहुँच चुका है लेकिन एक चीज मैं अभी भी कहूँगा बिना किसी अपडेट के किसी भी स्टॉक के अंदर इंवेस्मेंट करना बहुत ज़्यदा रिस्की हो सकता है ये चीज मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ और आज भी बताऊँगा क्या अपडेट है और क्या ग्लैक्टिको के अंदर अभी बाइंग करना सेफ है या रिस्क रहेगा तो इन दोनों चीजों के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो के अंदर और प्रफोर्मेंस भी जानेगी कि एक महीने के अंदर स्टॉक ने कितने रिटंस दिये है क्योंकि जब मैंने रिक्मेंट किया था कि आप इस स्टॉक को खरीद के चल सकते हैं बहुत ही बढ़िया स्टॉक है लॉंग टरम में आपको बहुत ही बढ़िया मुनाफ़ा देगा और मुनाफ़ा तो इसने एक महीने के अंदर मैं आप लोगों को हमेशा देता रहूँ और आप मेरे टेलगराम और वाटसप ग्रूप से जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा आप मेरे दोनों ग्रूप से भी जुड़ सकते हैं महीने की बात करूँ तो देखे एक महीने में भी स्टॉक का प्राइस 30 रूपे था 30 रूपे से भागते भागते लगब लगब 108% की रिटन जो है स्टॉक ने एक महीने में दे दिये हैं लेकिन आरसाय लेवल ओवरबोट चल रहा है स्टॉक का रिस्की बहुत ज़्यादा है स्टॉक लाउन टरम के लिए अगर आप रिस्क लेके चल सकते हैं तो बाइंग करके चल सकते हैं क्योंकि देखे वो कहानी नहीं है स्टॉक की की डेली 5% चल रहा है 2% भी चल रहा है कभी 1.5% भी चल रहा है कभी 3% भी चल रहा है और कभी 5% भी चल रहा है जैसे ही आज जब date आया company का वैसे ही आज stock में हमें market opening के अंदर ही 5% का upper second देखने को मिल रहा 6 मेने की returns की बात करूँ तो बहुती बढ़ी है कमाल के returns 1312% के return जो है stock ने दे दिया है तो बहुती कमाल के numbers 6 मेने के अंदर Galactico Corporate Services के share ने दे भी दिये है एक साल की बात तो 1523% के return दिये है देखे ये stock आपको 68 रुपे पे इस टाइम देखने को मिल रहा है लेकिन एक मही ने पहले पहले जब 300 रुपे पे गया ना तो भी यही stock का pattern था ऐसे ही थोड़ी थोड़ी गिरावट के साथ stock daily उपर गया थ 4 रुपीज 60 मिलियन stock source 3% यानि कि कल की डेट में भी अपडेट था देखे तीन बज कर 44 मिनट का अपडेट है 20 जुलाई का रात को दोबारा से confirmation हुई है इस stock की अपडेट की कि Galactico Corporate ने जो है Beambox Technologies को और उसके वज़े से कल भी 3% की तेजी थी और आज सीधी 5% के आसपास की तेजी हमें इसके अंदर देखने को मिल रही है Company का काम क्या है देखे Beambox Technologies will help the company to promote and develop a variety of fantasy gaming applications यानिके gaming applications की company है जिसको company ने acquire कर लिया है Beambox Technologies को साथ मिलियन रुपीज में यहां पर घ्रीद लिया company और Beambox Technologies जो है देखे we have seen a tremendous change in the way sports to have become a part and pressure of our life comment विपुल लाठी chairman of galactico corporate services limited यानिके chairman विपुल लाठी है और उन्होंने बताया कि आने वाला time जो आपको tremendous change यानिकी बहुत तेजी से changes देखने को मिल रहे है हमारी life के अंदर sports के अंदर तो gaming को लेके जो है इस वज़े से उन्होंने जो है company को खरीद लिया है Beambox Technologies को 60 million rupees में और जिसकी वज़े से stock ने कल भी 3% की तेजी दिखाई थी और आज सीधी market opening के टाइम ही 5% की तेजी stock अलड़ी दिखा चुका है अगर आज का buying pressure देखो तो 7,35,302 shares का buying pressure है 2,32,355 shares का volume trade हो चुका है और 9,365 shares जो है selling order में भी देखने को मिल रहे है यानि कि थोड़ी बहुत selling जुरूर चल रही है और overboard zone में stock चल रहा है market cap 1,000 क्रोड क्रोश कर चुकर जा है और बहुत शांदार बात है stock का price 26 रुपे था company का market cap था 500 क्रोड था और आज बढ़कर एक महिने के अंदर 500 क्रोड की company 1000 क्रोड की हो चुकी है book value stock की 1 रुपे 9 पैसे है P जो है वो 34.05 और price to book value 2.85 की देखने को मिल रही है रिस्क क्यों कह रहा हूं मैं stock के अंदर तो risk देखे आप stock का RSI level देखे 100 point के साथ चलता है यानि कि overbought zone में stock चलता है अगर risk ले सकते हैं तो आप investment करिए और नहीं ले सकते हैं जो मैंने बताया था कि पिछले वी कि जो मैंने लोगों का sell करवा था stock कि अगर आप risk नहीं ले सकते हैं तो आप stock को sell करके निकल सकते हैं क्योंकि stock overbought zone में चल रहा है अगर risk ले सकते हैं तो आप continue कर सकते हैं कितनी भी investment करके चल सकते हैं Galactico Corporate के अंदर और rally जो है बहुती शांदार देखने को मिल देली 5% का stock नहीं है अपसरके नहीं लग रहा है कभी-कभी 5%, कभी 4%, कभी 3%, कभी 2% ऐसे चल रहा है ये नहीं कि total operator game कह सकता हूं मैं इसके अंदर क्योंकि operator game होता तो 5% भागता daily लेकिन operator game नहीं है क्यों क्योंकि daily कभी 2% भाग रहा है, कभी 1.5% भाग रहा है, कभी 1.5% भाग रहा है और आज update जैसे ही आया, कल 3% था और आज 5% का शोर जो है stock ने दिखा दिया है resistance और support levels की बात करूँ तो बिना resistance support levels की stock daily continuously भाग रहा है क्योंकि resistance level से तीनो resistance level जो है उनको break कर चुका है तो इनके अगर according बात करूँ तो बहुत बड़ी तेजी stock में देखने को मिल सकती है और मैं initially target जो है पहले से ही लेके चल रहा हूं कि 100 रुपे तक ये stock आपको जाते है देखने को मिल सकता है risk की जरूर है और risk है तो आपको पता है कि दोनों चीज़े होती है 50-50 होती है नुकसान भी हो सकता है और profit भी कमा के या stock आपको दे सकता है price performance देखें एक साल में 2000% 6 महिने में 2000% 3 महिने में 1000% एक मंत में 108% और एक वीकी में 15% की return जो गलेक्टिको कॉर्परेट ने दे भी दिये है volume देखें ज्यादा volume नहीं आ रहा है 2-3 लाग के आसपास का volume आ रहा है और 100% delivery उठाए जारी है T plus 2T category में है stock ये चीज़ आप लोगों को फिर से remind करा दूं कि अगर आप लोगों ने आज खरीद लिया तो आप मंडे को ही sell कर पाएंगे अगर lower circuit stock के अंदर लग जाता है तो सोच समझ के investment करनी है अगर risk ले सकते हैं तो आप galactico corporate को अपने portfolio के अंदर buying करके चल सकते हैं आपको वीडियो पसंदा ही तो वीडियो को like and share जूरू करें और आप मेरे चैनल पिन नहीं है तो प्रीच चैनल को subscribe करके bell icon को जूरूर प्रेस कर लें